मेरे नाम किंजिल बढ़ेकर है, मैं क्लास पाच्छा की छाक्रा हूँ, क्रमाग शुन्य एक शहसे कहानी कटपुटली के जुबानी सिनाने जाहने हैं कहानी हमें अलग दुन्या का अलबव करा दो और इस दुन्या में हम खुद को पाते हैं कहानी के दुन्या बहुत प्यारी प्यारी लगती है, यह कहानी ही तो है, जो हमें मज़े लिए कोरुनावाइटर्स, महमारी का संकर्देश में जब से आया है, काफी कुछ बदल गया है लोग खुरम में रहकर मायूस पता हुदास है, अपड़े आपकों खुछ लखने का अदाज भूगए है एक हसी ही तो है, जो ख़गवान हर परिश्य को वैदान की रूप में थे तो आज मैं अपसर पहसान के लिए एक संदर जहानी लेकर आया एक समय की बाद एक राज़ में एक राजा था, राजा गड़ा है दांशूर और गयालू था राजा की एक प्यार इसे बेटी थी फूर कुमारी, फूर कुमारी अपने नाम के तरह कुलोजे से कोम थी चंचर और सुन्दर ची और जोल जोल के हटी रादी थी हाहाहाहाहाहाहाहा scheduled भूर कुमारी ज्रॉकते हट सुन्दर भी कुछी सारे पेर पूद्धक्ते जानवर कुछी से नाचने लगता जम बगाती तो सारे तियागाती चित्यागाती कू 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 वहां आगो जोर जोर से अखने लगे राज कुमारे का इस तरह असना उन्हें पसंद नया है वह उन्हें गाटे जिसका राज कुमारे कासी मुलचा जाती है पेट को दे मुलचा जाते हैं चिदिया वीद काना फूल जाते हैं एक दे राज कमंत्री आया और भोला महराज सारे पेट को दे मुझा गए है सारे जानवन दास हो गए है हावारुप गई है तारे भी चुप गए है राजा परिशान हो गया राजा के राज कुमारी उदास हो गए राज कुमारी की उदासी राज के अल्य लोगों से भी देखी नहीं जा रही सब उसे हसाने की कोशिश करने लगी किन्तु सारे कोशिश ना काम दाबों तबी राजा ने राजय में खोशना करवाई की जो भी राज कुमारी को हसाएगा उसे भी सरई नाम दिया चाएगा सब लिए राज कुमारी को हसाने की कोशिश करने लगी किन्तु सारे कोशिश ना काम दाबों तबी एक भालु वाला है भालु ने अपना नास दिखाया लेकिन फिर भी राजकुमारी नहस फिर एक मदारी वाला उसने बंतर का नहस दिखाया लेकिन फिर भी राजकुमारी नहस आखिर में एक जोगरा अब उसने नहस का शुरू किया कि उसके नगले मुठ जमीन पर गिर गए जब अपनी नगले मुठ उठाने लगा तब उसके टोबी खिल गए जब आपने टोबी उठाता उसके फिर खसारा गप्रा खुल गया यहाँ देख राजकुमारी जोड जोड से असने लगी राजकुमारी को खस्ता देख सबी लोग जोड जोड से असने लगे राजा ने जोड को धेड सारा इनाम दिया अब राजा के सारा गटा जब कुशी से नाजने लगा तो दोस्तो हसी एक ऐसी चीज है जिसे हम खुद के अलावा दूसरों को पी दे सकते हैं हसना अपने आप में गुण जो हम मुश्तिक परिस्तियों को भी निजन अतास करने खुश्त होने और आगे परने की प्रेण ना देता हैं कुप्रा चाहे कोई जिनोस हर्ट किसी को खुषने की चाहत होनी चाहें धन्यवाद